नमस्कार दोस्तों, आप सभी का gk study in hindi में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं जीके के बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल के बारे में। आपको सवाल का आंसर देने के लिए पाँच सेकंड मिलेंगे। दोस्तों आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, एम्बुलेंस को हिंदी में क्या कहते हैं? दोस्तों आपको उत्तर देने के लिए पाँच सेकंड मिलेंगे। आप अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। स्वचालित रोगी वाहन एम्बुलेंस को हिंदी में कहा जाता है। सवाल नंबर दो, भगवत गीता मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई है? बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। भगवत गीता मूल रूप से संस्कृत भाषा में लिखी गई है। सवाल नंबर तीन, मायावती का असली नाम क्या है? दोस्तों बहुत से लोगों को इसका आंसर नहीं पता होगा। अगर आपको आंसर पता हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। मायावती प्रभुदास। सवाल नंबर चार, वोट देने वाला अधिकार किस अनुच्छेद में आता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। अनुच्छेद 326 में। सवाल नंबर पाँच, कागज़ का आविष्कार किस देश ने किया था? दोस्तों कागज़ सबसे पहले किस देश ने बनाया था? अगर आपको आंसर पता हो तो ज़रूर बताएं। चीन देश ने सबसे पहले कागज़ का आविष्कार किया था। सवाल नंबर छः, नेपाल का राष्ट्रीय खेल क्या है? दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। नेपाल का राष्ट्रीय खेल क्या है? आपको आंसर पता हो तो ज़रूर बताइएगा। वॉलीबॉल नेपाल का राष्ट्रीय खेल है। सवाल नंबर सात, किस देश में सूरज सबसे पहले डूबता है? इंग्लैंड देश में सूरज सबसे पहले डूबता है। सवाल नंबर आठ, पहाड़ पर अधिक ठंड क्यों महसूस होने लगती है? विज्ञान का बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल। वातावरण का कम दबाव के कारण। सवाल नंबर नौ, भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा हाथी पाए जाते हैं? दोस्तों बहुत ही अच्छा सवाल है, आप इसका उत्तर जरूर बताइए। कर्नाटक राज्य में सबसे ज़्यादा हाथी पाए जाते हैं। सवाल नंबर दस, बहुत ही गजब का सवाल है। वह क्या है जो साल में एक बार आता है, महीने में दो बार आता है, हफ्ते में चार बार आता है, दिन में छः बार आता है? आपको उत्तर पता हो तो इसका उत्तर आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत लोगों को नहीं आता है। एफ।